हलो एवरिवन यह एंशेंट हिस्टी का लक्चर 3 है इस लेक्चर में हम Pre-Historical Periods के बारे में बढ़े ह dependence तो यह रहा First Paleolithic Age Paleolithic Age तो Paleolithic Age Old Stone Age आई है यह कब से 250,000 यह से लेके 10,000 20 का बिसे तक जो Time Period आता है उस Time को हम फिर यहाँ भी स्टोन से ही बने हुए उजार भगारा यूज होते थे ठीक है वैपन्स मिज्यो लिथीकेच मिज्यो मीज्यो मीन्स मीडल यह टैन ताउजन से फोर ताउजन पीसी फिर नियो नियो मीन्स नियो new stone age 4000 से 1000 कहीं कहीं पे 7000 भी use करते 7000 से अलग लग time period अलग लग countries देती ही चाल को लेती gauge चाल को लेती gauge में क्या use होने लगा copper भी start हो गया use करना और ये 2000 BC से onwards तो first metal जो use किया था human ने वो कौन सा था copper तो ये था हमारा prehistorical तो हम इसको one by one पढ़ेंगे और क्या important achievements थी उस age की और उसके बाद कौन कौन सी हमें sights दिखती है उस era की वो भी हम discuss करेंगे तो सबसे पहले आ जाता है ये रहा paleolithic age तो paleolithic age कब से कब तक है फर्स्ट हमने पढ़ा ये paleolithic age है 22,50,000 से 10,000 तक अब अर्थ अर्थ कब से exist कर रही अर्थ is 4 billion years है old मैंने अपनी जोग्राफी फिजिकल जोग्राफी की वीडियोज में आपको बताया कि sun की age क्या है तो mention करें comment box में कि age आफसा है कितनी तो next उसके बाद आ जाता है human human जब proto humans कब हमें दिखना स्टार्ट हुए कितने पुराने है 1 million years है okay next इस time पे paleolithic age में old stone age इसको हम कहते है 250,000 से 10,000 बीसी तक के time period था इस time period में climate कैसा cold climate cold climate इसलिए इसका तीसरा नाम भी आजाता है ice age paleolithic age दूसरा old stone age और third is ice age यहाँ पे tools जो होते थे वो किसके बने होते थे rough stone के जाम बोन्स के man जो होते थे वो hunters थे hunter gatherer थे और end stage में थोड़ी social organization start हो दूसराट हो दूसराट हो दूसराट हो end stage old stone age social organization vegans important paleolithic sites India indians of continent में कौन-कौन सी मिलती है सोहान वैली पाकिस्तान में यह एक old site paleolithic age गोदावरी वैली महराष्ट्रा में तो second question आज का रहेगा जो आपको mention करना है comment box में कि गोदावरी जो river है इस यह कहां से निकलती है source क्या है इसका बिमबेट का यह भी एक paleolithic site है और यह किसके पास है बोपाल के पास है नर्मदा वैली यह कहां पे मद्दे परदेश में से सारी जो है आपने mention तीसरा question comment box में आपने mention करना कि नर्मदा वरीवर कहां से originate करती है next टूंगा बद्रा वैली करनाटका में तो fourth question आपने mention करना comment box में कि टूंगा बद्रा वैली जो है यह कहां से originate करती next site आजाती है mesolithic site mesolithic site जो है यह 10,000 से 4,000 BC तक फर्स ले एज में हमने उसको ice age भी कहा यहाँ पे climate warm होना start हो गया था warm climate man move to new areas man ने move करना start tools जो थे यहाँ पे भी stone के बने होते थे लेकिन sharp होने लगे pointed जिसको हम कहते हैं microlits microlits तो microlits भी हमें archaeological अपने ancient history में पढ़ा था कि microlits से भी हमें ancient history का पता चलता है ठीक है तो sharp and pointed tools को हम कहते हैं microlits तो man जो था भी भी hunter था domestication of animals begin हो गई तो कौन सी एज थी जहां पे domestication मतलब pet animals animals को पालना start कर दिया था वो थी mesolithic age important mesolithic age कौन कौन सी है बैगोर राजिस्तान में है आदमगड नर्मदा वैली मद्दे परदेश में है बिमबेट का बिमबेट का कहां पे मद्दे परदेश में है यहां पे आपको 500 पेंटी rock shelters दिखते हैं सराई नहर सराई नहर कहां पे साउधन यूपी में बिर्बन पूर दामदर mention करें कमेंट बाक्स में अगला कुशन कि दामदर रिवर कहां से originate करती है next आज़ाता है नियोलिथिक नियोलिथिक means new stone age यह 4000 से 1000 बीसी तक है earliest evidence की देखो यहां पे 4000 लिख है न लेकिन महडगर बलुचिस्तान में एक साइट है वो 7000 साल पुरा नहीं है और वहां पे देखा गया है कि नियोलिथिक साइट में ही आती है तो कहीं गईंपे 4000 लिख में कहीं गईंपे 7000 से ले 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 इसलिए next domestication wide spread हो चुकी थी अब start कब हुई थी domestication domestication start कौन सी age में वी थी वो ही थी mesolithic मे agriculture स्टार्ट हो गई कौन सी age में नियोलिथिक में cooked food start कर दिया था wheel चक्के बनना start कर दिया लेकिन अभी भी किसके बनते थे पत्था के pottery polished tools कोने लगे स्टोन के होते थे लेकिन सत्यार स्टोन के ही थे important लियो नियोलिथिक साइट्स कौन कौन सी है बुर्जों सिरी नगर के पास है यह महडगर सबसे oldest नियोलिथिक साइट है बलुचिस्तान में यहां पे weed cultivate हुआ है देखा गया cotton cultivation देखी गी तो अगला question है mention करें cotton कौन सी crop है राभी crop है चा खारिफ crop है comment box cultivation देखी गई है जब paddy cultivation हो रही होती है तो कौन सी gas बनती है paddy crops में वह भी mention करें comment box में चिरंद बिहार में नियोलिथिक साइट है ब्रह्मगिरी करनाटका में है नौर्थ कचर hills यह असम में है गैरो hills यह भी नियोलिथिक साइट्स बताती है में एकाले में दोजुलिंग heading यह भी असम में है तो यह क्योंच important sites है नियोलिथिक की नियोलिथिक में भी bimbet का sites भी आती है चालको लिथिक कहां से स्टार्ट वी second millennium 2000 से मतलब approximately 2000 से BC से Metals like कोन कोन से use होना स्टार्ट होके mention के recommend box में bronze किसका ally होता है bronze पुछते हैं एक question brass बताता हूं मैं आपको brass जो है यह ally है ally क्या किसका किसका होता है copper और zinc का bronze जो है यह किसका ally है यह है copper and tin tin का simple होता है tin का ally first metal कोन सा use किया है human ने तो कोन सा था वो copper first metal used यहां पे colored pottery use होने start होगी crop cultivation की cotton की सबसे oldest site कहां पे cotton सबसे पहले कहां होगा गया वो हमने उपर पड़ा महरगर में religious belief भी start हो गया था new चालको लिथिक में village communities बनना start होई force बनना start होगी force के अंदर लोग रहना start होगी important चालको लिथिक sites कोन कोन सी है अहार कल्चर उदेपूर में गनेश्वर सीकर में राजिस्तान में दोनों जोरावर एंड इन मोगाउं महराश्टरा में डायमाद परवारा रिवर के पास महराश्टरा में मालवा कल्चर नर्मदा रिवर में important हमारी sites lecture से हम इसके objectives करना start चल देंगे ठीक हजाल से जाथ इसको share करें ताकि मैं इसके पूरा आपको complete in ancient history और geography अच्छे से करवा सको next आ जाता है earliest evidence of rice cultivation rice cultivation की earliest evidence जो है वो कहां पे हुआ था तो answer है इसका कौन सी वैली बैलान वैली earliest evidence मिलता है की rice की cultivation और बताएं cotton की cultivation कहां मिलती है बैलान वैली कहां पे है इलाबाद UP में है earliest evidence rice cultivation का ठीक है who among the following is known as father of Indian prehistory father of Indian prehistory किसको कहा जाता है Robert Bruce Food Robert Bruce Food को कहा जाता है father of Indian prehistory which among the following was the main occupation of paleolithic people old stone age के जो लोग थे वो किस पर depend थे जादा था hunting पर depend थे hunting पर clear हो गया next question आ जाता है at which of the paleolithic sites at which of the following sites all the paleolithic mesolithic और नियो लिथिक तीनों ही मिलती है तो वो कौन सी है बेलान वैली बेलान वैली कहां पे है कहां पे है बेलान वैली अभी बड़ा हमने okay clear thanks a lot for listening जाद से जाद शेयर करें और चैनल को subscribe thank you